तो बांगलादेश की कुछ गलतियों के कारण भारत का इतना बड़ा नुकसान हो रहा है, जिस पर बहुत कम लोगों की ही नजरे जा रही है। दरसल भारत के पड़ोसी देश बांगलादेश में ऐसी घटनाएं घटित हो रही हैं, जो आपको भी सोचने पर मजबूर कर देगी। और इसके कारण न सिर्फ बांगलादेश में उथल पुथल देखने को मिल रही है, बलकि बांगलादेश की कुछ गलतियों के कारण भारत को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ रहा है, क्योंकि पिछले एक-दो महीनों से बांगलादेश में काफी ज्यादा क्राइसिस देखने को मिल रहा है, और हाल ही में खबर निकल कर आ रही है कि भारत के जो डोमेस्टिक एक्सपोर्टर है, उन्हें अपना सामान बां बांगलादेश में किया जा रहा था, उन्हें अब आसानी से एंट्री नहीं मिल पा रही है, जिससे जल्दी खराब होने वाले फूड प्रोड़क्ट एक्सपायर हो रहे हैं, और भारत की कमपनियां घाटे में जा रही हैं, और यह स्थिती हाल ही में और भी ज्यादा बांगलादेश की पी-म शेक हसीना अपने देश को छोड़ कर भाग चुकी है और उन्होंने अपने पद से रिजाइन दे दिया है, पूरी खबर क्या है, विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइ के देशों की नजरे भारत और बांगलादेश के रिष्टे को तोड़ने पर ठिकी हुई थी, जिसमें अमेरिका, चीन और इसके अलावा पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ है, यह तीनों देश मिलकर भारत और बांगलादेश के बीच, द्विपक्षीय व्यापार और आर बांगलादेश और भूटान को धीरे-धीरे कंट्रोल में लेकर वैश्विक बाजार में सबसे तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, वहाँ पर भारत पीछे हट जाए। मजबूरन खुद रिजाइन दे दिया है। भारत के लिए इतनी ज्यादा बुरी खबर है, इसका अंदाजा आपको इस वीडियो में आगे पता चलने वाला है, क्योंकि जब से बांगलादेश में विरोध प्रदर्शन हो रहा था, तब से भारत की कई कमपनियां काफी ज् बांगलादेश के पी एम आवास में जबर्दस्त दंगों के बीच में हसीना सेख को हेलिकॉप्टर पर बैठ कर जल्द से जल्द भागना पड़ा, इस बीच अचानक पी एम आवास में 20 लाख से ज्यादा लोगों की भीड इकठा हो गई थी, इसके बाद यह भारत है क्योंकि बांगलादेश में ठीक वही हो रहा है जो पिछले साल श्रीलंका में हुआ था, लेकिन ये हालात श्रीलंका से भी ज्यादा बत्तर होते जा रहे हैं। क्योंकि हमने देखा कि पिछले कई महीनों से अमेरिका इस कोशिश में लगा हुआ है कि भारत से PM मोदी और बांगलादेश से शेख हसीना को सत्ता से हटाना है। तो बताया गया है कि अमेरिका बांगलादेश के हिस्से में एक सैन्य बेस बनाना चाहता था ताकि वह उससे भारत पर नजर रख सके। क्योंकि जिस इलाके में अमेरिका ने मिलिटरी बेस बनाने की कोशिश की इस इलाके में भारत के नौर्थ इस्ट राज्य है और यहीं पर बंगाल की खाड़ी भी मौजूद है। उनको बंगाल की खाड़ी में ही टेस्ट किया जाता है। इसलिए अमेरिका इस कोशिश में जुटा हुआ था कि भारत की डिफेंस जासूसी करने के लिए वह बांगलादेश के हिस्से में सैन्य बेस बनाए। लेकिन बंगलादेश ने जिस तरीके से अमेरिका को बाहर का रास्ता दिखाया था उससे अमेरिका पूरी तरह से नाराज हो गया और वह हाथ धोकर बंगलादेश के पीछे पड़ चुका था। सभी प्रोजेक्ट रद्ध कर दे और उसके बजाए वह चीन के साथ अपने व्यापारिक संबंध को मजबूत बनाए। यहां तक कि भारत के सिक्किम और अरुनाचल प्रदेश राज्य से होकर जो तीस्ता नदी बंगलादेश से गुजरती है उस पर चीन बांध बनाना चाहता था। जिसके लिए चीन ने बांगलादेश को कई बार ओफर दिया कि वह बहुत कम लागत में इसे खुद बनाएंगे। और यदि चीन कभी यहाँ पर हमला कर दे तो इससे भारत के नौर्थ इस्ट वाले इलाके बिलकुल अलग हो जाएंगे। फिलहाल इस मैप पर नजर डाली जाए तो हम देख सकते हैं कि बांगलादेश का ज्यादा तर हिस्सा भारत की सीमा से सटा हुआ है। इसलिए चीन बांगलादेश में आने की कोशिश कर रहा है क्योंकि कश्मीर की अपेक्षा यहाँ से भारत के इलाके में घुसना काफी ज्यादा आसान है और यदि चीन यहाँ पर आ गया तो भारत के लिए काफी ज्यादा खत्रा पैदा हो जाएगा। फिलहाल अब बात कर लेते हैं कि बांगलादेश में जो स्थितियां बिगड रही है उससे इस समय भारत का किस तरीके से नुकसान हो रहा है। जो कि बांगलादेश में बुरी तरीके से प्रभावित हो रही है। इसके अलावा भारत की एग्रिकल्चर और फूड प्रोड़क्ट का एक्सपोर्ट करने वाली जो कमपनियां हैं उन्हें काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। क्योंकि ज्यादा तर जो प्रोड़क्ट बांगलादेश में एक्सपोर्ट करने के लिए प्रोड्यूस किये गए थे वे एक्सपायर हो रहे हैं। हाला कि हम आशा करते हैं कि बांगलादेश की सिचुएशन जल्द ही दोबारा से ठीक होगी और भारत की कमपनियां अपने राह पर वापस लोटेंगी। बाकी आप लोगों को क्या लगता है कि बांगलादेश और भारत के बीच आगे चलकर क्या होने वाला है अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं और इस वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके इसी तरह और भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पर जरूर सेलेक्ट करें जैश्री राम